साथियों, कांग्रेस और ये महामिलावटी अपने स्वार्थ के लिए जाति, पंथ और संप्रदाय कोई भी खेल खेल लेते हैं। कर्नाटक चुनाव के दौरान सिर्फ वोट के लिए उन्होंने लिंगायत समाज के साथ क्या किया, ये हम भूले नहीं हैं। पवित्र करतारपुर साहब कॉरिडोर के साथ इन्होंने क्या सियासत की, ये भी आप भली भांति जानते हैं। बंटवारे के समय अगर कांग्रेस चाहती तो हमारे गुरुओं की धरोहर करतारपुर साहब हमारे पास ही रह सकता था, लेकिन सिर्फ तीन चार किलोमीटर की ही दूरी से गुरु, गुरु साहब के पवित्र स्थान को इन्होंने दूर कर दिया। तब अगर कांग्रेस की नीति सही रहती तो आज पाकिस्तान में करतारपुर साहब न होता और न ही पाकिस्तान को ये खेल खेलने का मौका मिलता। इसी तरह Nanded और अमृतसर साहब से सीधी हवाई मार्ग से जोड़ने की याद भी कांग्रेस एनसीपी की सरकारों को कभी नहीं आई। और एनसीपी के नेता तो एविएशन मिनिस्टर हुआ करते थे, मुख्यमंत्री उनके यहां हुआ करते थे, लेकिन न कभी उनको Nanded साहब और अमृतसर साहब को जोड़ने की इच्छा हुई। उड़ान योजना के जरिए ये काम भी हमारी सरकार ने किया है। किसानों से पंद्रह गुना दाल की खरीद हो या प्रधानमंत्री श्रमयोगी मानधन योजना से यहां के कामगारों को पेंशन सुरक्षा, कांग्रेस एनसीपी की सरकारों ने कभी नहीं सोचा। ये काम भी हमारी सरकार ने किया है। भाइयों और बहनों, ये भी हमारी सरकार का सौभाग्य रहा कि उसे गुरु गोविंद सिंह के तीन सौ पचासवें प्रकाश पर्व को देश और दुनिया में भव्य तरीके से मनाने का अवसर मिला। इसी तरह इस वर्ष गुरु नानक देव जी के पांच सौ पचासवीं जन्म जयंती को भी हमने दुनिया भर में धूम से, धूमधाम से मनाने की तैयारी की। साथियों, देश की आस्था, देश की संस्कृति के संरक्षण और सम्मान के प्रति एनडीए की सरकार ये चौकीदार पूरी तरह प्रतिबद्ध है।